पूरे भारत की नजरें फिलहाल इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो के ऊपर है। दरअसल आज चंद्रयान थ्री चाँद की सतह पर लैंड करने वाला है। चंद्रयान दो की असफल लैंडिंग के बाद पूरा देश चंद्रयान थ्री की सफल लैंडिंग के लिए प्रार्थना कर रहा है और इसी श्रृंखला में शहर के गणेश टेकड़ी मंदिर में राष्ट्रवादी कांग्रेस अजीत पवार गुट की ओर से होम हवन कर गणेश वंदना की गई। इस दौरान मुख्य रूप से राष्ट्रवादी कांग्रेस अजित पवार गुट जिलाध्यक्ष ग्रामीण बाबा गुजर, प्रवक्ता प्रशांत पवार समेत पदाधिकारी एवं कार्यकर्ता बड़ी संख्या में उपस्थित थे। बता दें कि चंद्रयान टू की असफलता के बाद इसरो ने 14 जुलाई 2023 को चंद्रयान 3 को चाँद के लिए लॉन्च किया था। सक्सेसफुल लॉन्चिंग के करीब उनचालीस दिन बाद चंद्रयान 3 अब चाँद की सतह पर उतरने को तैयार है। पिछली लैंडिंग को देखते हुए इस बार चंद्रयान में कई अहम सेंसर्स लगाए गए हैं जो कि इसकी लैंडिंग को स्मूथ बनाएँगे। इसरो की तरफ से जानकारी सामने आई है कि चंद्रयान तीन को आज यानी 23 अगस्त को चाँद की सतह पर उतारा जाएगा। इसके समय में थोड़ा सा बदलाव किया गया है, जिसकी वजह से अब शाम करीब छह बजकर चार मिनट पर लैंड करेगा।
आपल्या भारतवासियांसाठी अतिशय एक ऐतिहासिक क्षण आज संध्याकाळी होणार आहे. चंद्रयान तीन हे आज लँडिंग व्हावं आणि यापूर्वी देशातील आपल्या भारतीय शास्त्रज्ञांनी अनेक वेळा प्रयत्न केले, परंतु ते प्रयत्न असफल झाले थोड्या थोड्या कारणासाठी. म्हणून आमची आपलं आराध्य दैवत नागपूरचं जे आहे गणपतीला आम्ही साकडं घालत आहे की हे जे आजचं लँडिंग जे होणार आहे हे सेफली आणि सुरक्षित झालं पाहिजे. यासाठी की आज हा इतिहास संपूर्ण जगापुढं आज दिसणार आहे की आपल्या भारतीय शास्त्रज्ञांचं काम, त्यांनी केलेला परिश्रम, हा परिश्रम संपूर्ण विश्वात आज सर्वांना दिसणार आहे. या दृष्टिकोनातून आम्ही परमेश्वराला गणपतीला साकडं घालत आहे की राष्ट्रवादी काँग्रेसतर्फे आणि संपूर्ण भारतीय वास भारतीयवासियांतर्फे आम्ही प परमेश्वराला साकडं घालत आहे की आजचं जे लँडिंग होणार आहे हे अतिशय सेफली आणि यशस्वी व्हावं, हीच आम्ही प्रश्न परमेश्वराचरणी प्रार्थना करत आहे.
आज चंद्रयान तीन का जो सेफ लैंडिंग होने के लिए हमने होम हवन किया है और सेफ लैंडिंग ये होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए गणेश महाराज को जो हमने प्रार्थना की तो शायद सेफ सेफ लैंडिंग होगा ही। और भारत देश ये चौथे नंबर पे <clears throat> सबसे मेन वर्ल्ड में तो आएगा ही, लेकिन नॉर्थ साउथ पोल पे पहली बार अगर कोई लैंडिंग करेगा तो ये भारत देश करेगा। इसलिए भारत की जनता नहीं, देश का पूरा ध्यान इसके तरफ में है। इसलिए हम गणेश महाराज को साकड़ा डालने आए कि ये सेफ लैंडिंग हो और शायद 100 परसेंट सेफ लैंडिंग होगा, इसमें कोई दो मत नहीं।
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।